Hello everyone, welcome to Trending Economics. आज का हमारा टॉपिक है पूर्ण रोजगार किसको कहते हैं। इसे इंग्लिश में फुल एम्प्लॉयमेंट बोला जाता है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। जब वर्तमान मजदूरी दर पर प्रत्येक व्यक्ति काम करने को इच्छुक होता है और उसे काम मिलता भी है तो उसे ही पूर्ण रोजगार कहते हैं। अब एक, एक इसका एग्जाम्पल देखते हैं ताकि हमें बिल्कुल समझ में आ जाए। मान लीजिए वर्तमान में मजदूरी दर पाँच सौ रुपये प्रतिदिन है, मतलब रोज़ पाँच सौ रुपये मिलता है, और उस पर प्रत्येक, उस पर मतलब उस दर पर प्रत्येक व्यक्ति काम करने को तैयार है, साथ ही उसे काम मिलता भी है, तो इसी को हम पूर्ण रोजगार कहेंगे। लेकिन एक्चुअल लाइफ में ऐसा होता नहीं है। पूर्ण रोजगार हमारे लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करता है। मतलब थोड़ी बहुत बेरोजगारी दर होगी, चाहे वो zero point zero two percent की ही क्यों ना हो, zero point zero zero one percent की ही क्यों ना हो, मतलब फुल एम्प्लॉयमेंट कभी नहीं होता है। लेकिन हम अमूमन ये मानकर चलते हैं कि पूर्ण रोजगार माना जाता है। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे पूर्ण रोजगार क्या होता है। ऐच्छिक बेरोजगारी किसको कहते हैं? इसे इंग्लिश में Voluntary Unemployment बोलते हैं। वॉलेंटरी का मतलब ही ऐच्छिक होता है, अपनी इच्छा के अनुसार। छोटी सी परिभाषा है, आइए देख लेते हैं। जब कोई व्यक्ति कार्य करना नहीं चाहता है या अपनी योग्यता से अधिक मजदूरी की मांग करता है तो इसे ही ऐच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। लास्ट वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ऐसे लोग कार्य न करने के बहाने भी बनाया करते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे ऐच्छिक बेरोजगारी क्या होती है, क्योंकि ये लोग अपनी मर्जी से काम करते नहीं, बोलते मेरी मर्जी मैं काम नहीं करूंगा। तो जब काम नहीं करेंगे तो रोजगार नहीं होगा ना उनको, उनके पास रोजगार कहाँ से होगा, तो वो बेरोजगार हो जाएंगे। ऐसे व्यक्तियों को ऐच्छिक बेरोजगार बोला जाता है और इस बेरोजगारी को ऐच्छिक बेरोजगारी बोलते हैं। ये मौसमी बेरोजगारी किसे कहते हैं? इसे इंग्लिश में Seasonal Unemployment बोला जाता है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। कुछ वस्तुओं का उत्पादन मौसमी होता है, मतलब सीजनल होता है, अर्थात एक विशेष मौसम में ही इन्हें उत्पादित किया जाता है। अब एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि आइसक्रीम हो गया, आइसक्रीम आप गर्मियों में खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक हो गया गर्मियों में आप पीते हैं, ऊनी कपड़े हो गए ये आप जाड़ों में पहनते हैं, इत्यादि। और भी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। मतलब जिस मौसम में इनका उत्पादन होता है उस समय रोजगार रहता है, किंतु उस मौसम के बाद रोजगार नहीं रहता है। इसे ही मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। सिंपल सी बात है, आप मुझे बताइए आइसक्रीम जो सेलर होगा उसको फ़ायदा जाड़ों में होगा क्या? जाड़ों में लगभग एक दो परसेंट को अगर छोड़ दे तो कोई नहीं खाता आइसक्रीम, और, और जो आइसक्रीम सेलर होगा वो एक दो परसेंट के लिए तो आइसक्रीम लगाएगा नहीं, क्यों-, क्योंकि उससे उसका गुजारा नहीं होगा, वो गर्मियों में ही उसको लगाएगा। तो ये सीजनल हुआ ना, अगर जब ये लगाएगा तब उसको रोजगार मिलेगा, पैसे आएंगे, आमदनी आएगी, लेकिन जब सीजन इसका ख़त्म हो जाएगा तब उसकी बिक्री बंद हो जाएगी, तो वो बेरोजगार हो जाएगा। इसी को मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। आंशिक बेरोजगारी, जिसे इंग्लिश में पार्शियल Unemployment कहते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। जब किसी व्यक्ति को अपनी योग्यता के अनुसार कार्य नहीं मिलता है या पूरा काम ही नहीं मिलता है तो इसे ही अर्ध, अल्प या आंशिक बेरोजगारी कहते हैं।
इसका मतलब ये हुआ, एक व्यक्ति योग्य तो है लेकिन जितना वो काम करना चाहता है दरअसल उसको उतना काम नहीं मिल रहा है, ठीक है। उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं, यदि एक व्यक्ति 300 दिन काम कर सकता है, ठीक है, जबकि उसे 150 दिनों का ही काम मिलता है, तो इसे ही अल्प बेरोजगारी कहेंगे। एक योग्य व्यक्ति है जो 300 दिन काम कर सकता है लेकिन काम उसको 150 दिनों का ही मिल रहा है, तो वो आंशिक बेरोजगारी होगी। एक बात और जान लीजिए कि आंशिक बेरोजगारी मतलब पार्शियल Unemployment को शिक्षित बेरोजगारी भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि शिक्षित व्यक्ति जो होते हैं वो योग्य तो होते हैं लेकिन योग्यता के अनुसार उनको काम नहीं मिलता है कभी-कभी, तो इसे शिक्षित बेरोजगारी या आंशिक बेरोजगारी भी कहते हैं। घर्षणात्मक बेरोजगारी किसे कहते हैं? इसको इंग्लिश में Frictional Unemployment कहते हैं। आप ध्यान से सुनिएगा, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि घर्षणात्मक बेरोजगारी होती क्या है। देखिए, जब एक विद्यार्थी शिक्षा पूरी करता है तो उसे अपनी योग्यता तथा क्षमता के अनुसार नौकरी पाने में कुछ समय लगता है। इसी प्रकार जब एक व्यक्ति एक नौकरी को छोड़कर दूसरे नौकरी की तलाश करता है तो उसमें कुछ समय लगता है। उपयुक्त दोनों ही स्थितियों में एक व्यक्ति कुछ समय के लिए बेरोजगार रहता है, इसे ही घर्षणात्मक बेरोजगारी कहते हैं। अब समझिए, एक विद्यार्थी ने शिक्षा पूरी की, अब उसको नौकरी ढूँढने में कुछ समय लगेगा, मान लीजिए 3-4 महीने का समय लगता है, ठीक है, तो वो 3-4 महीने तो वो बेरोजगार रहेगा ना। इसी प्रकार एक व्यक्ति है, ठीक है, एक नौकरी को छोड़ दिया, अब दूसरी नौकरी की तलाश में गया, तो उसको कुछ तो समय लगेगा, मान लीजिए 1 महीने का या 2 महीने का, अ, समय लगता है, तो उस बीच उसको रोजगार प्राप्त नहीं होगा, वो बेरोजगार रहेगा। ये जो समय है, इस बीच में जो वो बेरोजगार रहा, इसी को घर्षणात्मक बेरोजगारी कहते हैं। संरचनात्मक बेरोजगारी किसे कहते हैं? जिसे इंग्लिश में Structural Unemployment कहते हैं। आइए आसान भाषा में समझते हैं। यह बेरोजगारी देश में सामान्यतः दो कारणों से होती है, जिसमें से सबसे पहला कारण पूंजी की कमी है और दूसरा कारण श्रम की अधिकता हो जाना है। जब देश में संरचनात्मक परिवर्तन होते हैं तब यह बेरोजगारी उत्पन्न होती है। एक उदाहरण देकर आपको समझाते हैं ताकि कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। भारत में बिजली की कमी के कारण बहुत सी फैक्ट्रियाँ तथा कारखाने बंद हो जाते हैं, जिससे श्रमिकों के श्रम की हानि होती है क्योंकि वह काम नियमित ढंग से नहीं कर पाते हैं। इसी को संरचनात्मक बेरोजगारी कहते हैं। चक्रीय बेरोजगारी किसे कहते हैं? जिसे इंग्लिश में Cyclical Unemployment बोला जाता है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। जब व्यापार चक्र मीन्स ट्रेड साइकिल के कारण व्यापार में मंदी आती है तो मांग की कमी हो जाती है, जिससे श्रमिकों को उत्पादन कार्य से निकाल दिया जाता है और वे श्रमिक बेरोजगार हो जाते हैं। इसी को चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं।
लास्ट वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इस बेरोजगारी का जो मुख्य कारण होता है वो मांग में कमी आना होता है। सिंपल सी चीज़ है, एक मार्केट में एक फर्म है, ठीक है, वो कुछ प्रोडक्शन करती है और उसकी मांग में कमी आ गई, तो जब मांग में कमी आ जाएगी तो उत्पादन वो कम कर देगी कंपनी, और जब उत्पादन कम कर देगी तो बहुत सारे श्रमिकों की ज़रूरत पड़ेगी कि कम श्रमिकों की ज़रूरत पड़ेगी, कम श्रमिकों की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी को वो कंपनी निकाल देगी। तो वो जो श्रमिक निकल जाएंगे वो बेरोज़गार हो जाएंगे, इसी को चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं। प्रच्छन्न या छिपी बेरोजगारी किसे कहते हैं? इसे इंग्लिश में डिस्गाइज्ड Unemployment बोला जाता है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी मुख्यतः कृषि में पाई जाती है, जिसमें आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम करते हैं। यदि कुछ व्यक्तियों को हटा भी दिया जाए तब भी उत्पादन पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके पॉइंट्स देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी खोज पॉल रोजस्टिन रोडन ने किया था। सेकंड पॉइंट है, यह अल्प विकसित एवं विकासशील देशों में ज़्यादा पाई जाती है। थर्ड पॉइंट है, यह बेरोजगारी प्रत्यक्ष दिखाई नहीं देती है बल्कि छिपी रहती है। लास्ट वाला पॉइंट देखिए, यह बेरोजगारी सरकारी संस्थाओं एवं निगमों में भी थोड़ी बहुत मात्रा में पाई जाती है। सिंपल समझिए, प्रच्छन्न का मतलब होता है छुपा हुआ आना, ठीक है, ये सामने से दिखाई नहीं देती। मान लीजिए हमको दस प्रोडक्ट बनाने हैं, ठीक है, उसके लिए हमको पाँच लोगों की ज़रूरत है, लेकिन हम आ, सात लोगों को भर्ती कर लेते हैं, सात श्रमिकों को भर्ती भर्ती कर लेते हैं, तो बना तो पाँच भी सकते हैं, यानी सात हमने लगा लिया, दो लोगों को हमने फालतू में लगा लिया, तो जो दो फालतू में लगा लिया है उनका तो कोई कोई काम भी नहीं था ना, अगर उनको हटा दें तब भी हमारा पाँच का उत्पादन हो जाएगा। तो वो जो दो व्यक्ति हैं वो बेरोजगार हैं, और इस प्रकार की बेरोजगारी क्या कहते हैं, इसे प्रच्छन्न या छिपी हुई या अदृश्य बेरोजगारी कहते हैं। तकनीकी बेरोजगारी किसे कहते हैं? इसको इंग्लिश में टेक्निकल Unemployment बोला जाता है। बहुत ही ईजी है, इसके शब्द से ही पता चल रहा है कि ये बेरोजगारी कैसी होती है। जब किसी व्यवसाय या उद्योग में आधुनिकीकरण, यंत्रीकरण, नवीनीकरण, कंप्यूटरीकरण आदि होने से श्रमिकों की मांग में कमी हो जाती है तथा श्रमिकों को निकाल दिया जाता है, इससे होने वाली बेरोजगारी को ही तकनीकी बेरोजगारी कहते हैं। इसमें होता क्या है, आजकल आप जानते होंगे आधुनिकीकरण हो रहा है, कंप्यूटर वगैरह आ रहे हैं, यंत्रीकरण हो रहा है, यंत्रों के सहायता से काम सारे होने लगे हैं। कई कई जगह तो जहाँ दस लेबर पहले काम करते थे, एक मशीन ही काम कर ली रही है, ठीक है, नवीनीकरण हो रहा है, कंप्यूटर्स बहुत सारे आ रहे हैं। तो कंप्यूटर पे होता क्या है, पहले दस श्रमिक काम करते थे, आजकल एक ही बंदा कंप्यूटर को चलाता है और दस दस श्रमिकों के बराबर काम करवा देता है, है ना, ऐसे हो रहा है। सो इससे हो क्या रहा है कि श्रमिकों को काम नहीं मिल रहा है, या फिर जो हैं भी उनको वहाँ से निकाल दिया जा रहा है क्योंकि उनकी ज़रूरत ही नहीं है। तो इस प्रकार की जो बेरोजगारी है इसको टेक्निकल Unemployment कहते हैं, जिसको हिंदी में तकनीकी बेरोजगारी कहते हैं। आपने आजकल बहुत ही फेमस टर्म सुना होगा और ऐप भी लॉन्च हो चुका है, उसका नाम है चैट जीपीटी, आपने सुना होगा। तो उसकी वजह से हुआ क्या है, कंटेंट क्रिएटर्स के ऊपर जो उनका काम है उनको नुकसान हो सकता है। आप खुद सोचिए ना, उसको कविता लिखने के लिए दीजिए, कविता लिख देता है, पांच लाइन ये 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 करके दीजिए, सब कुछ लिख के दे देता है कि हमें इसके बारे में बताइए, उसके बारे में, तुरंत लिख के दे देता है। तुरंत हम कॉपी करते हैं, उस पर टॉपिक पे कुछ भी बनाना चाहते बना लेते हैं बस। तो काम ही क्या रह जाएगा कंटेंट क्रिएटर्स का। तो ये बहुत सारी दिक्कतें हैं, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से आने वाले समय में हो सकता है जो अकाउंटेंट्स हैं उन पे, उनके काम पर दिक्कत आ सकती है। तो ये सारी जो हो रही हैं टेक्निकल Unemployment के ही उदाहरण हैं। खुली बेरोजगारी किसे कहते हैं? इसे इंग्लिश में Open Unemployment बोला जाता है। ये बहुत ही खतरनाक होती है। आइए आसान भाषा में समझते हैं। जब श्रमिकों को बिल्कुल भी काम नहीं मिलता है तथा गांव के श्रमिक शहरों की तरफ पलायन करने लगते हैं तो इसे ही खुली बेरोजगारी कहते हैं। ये जो ग्रीन में लिखा ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह गरीबी के कुचक्र के कारण होती है। जब गरीबी का कुचक्र होता है तो ये बेरोजगारी नजर आती है। लास्ट पॉइंट है, इसे लाइलाज बेरोजगारी भी कहते हैं। ला इलाज को इंग्लिश में क्रॉनिक बोला जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि खुली बेरोजगारी होती क्या है।